गातक हत्यार भेजे तो पुतिन का रूस यूक्रेन के डोनेस्क पर कबजा कर लेगा बारे घंटे पहले रूस ने दावा किया है कि वो किसी भी वक्त यूक्रेन के प्रोक्रस्क पर कबजा कर लेगा एधर वार एक्सपर्स का साफ कहना है कि रूस के भीशा हमलों के बाद जेलेंस्की प्रोकरस्क की जंग हार चुके हैं प्रोकरस्क हार गई जेलेंस्की क्या यूकरेंग प्रोकरस्क भी हारने जा रहा है आखिर रूसी सेना महज तीन हफते में ही प्रोकरस्क के इतने करीब कैसे पहुँच गई है क्या यूकरेंगी सेना रूसी हमलों का सामना नहीं कर पा रही जंग जीतने के जिर्द अब तो नेटो के 32 देश भी यूकरेंग को बचा नहीं पा रही है अमेरिका, ब्रिटेन, जर्मनी और फ्रांस के हत्यार भी रूस को आगे बढ़ने से रोक नहीं पा रहे आखिर जेलेस्की करें तो क्या करें जंग के 926 दिन बाद भी जेलेस्की के सामने सबसे बड़ा सवाल यही है क्या आखर पुतिन चाहते क्या है पुतिन का मिशन पोकरस्क पर कबजा जरा इस एनिमेशन को देखिए और पूरी खबर को समझ जिए रूस ने यूकरेंग पर क्या बढ़ध हासिल की है रूसी रक्षा मंत्राले के दावों के मताबिक रूसी सेना यूकरेंग के पोकरस्क पर किसी भी वक्त पूरी तरह से कबजा कर सकती है दावों के मताबिक रूसी सेना पिछले तीन हफ्तों से भीशन जंग में पोकरस्क के बेहद करीब पहुँच चुकी है पोकरस्क से सिर्फ 16 किलोमेटर दूर रूसी सेना ने एक बस्ती पर कबजा कर लिया है दावा किया गया है कि रूस के हमले इतने तेज थे कि यूकरेनी सेना जंग छोड़ कर भाग गाई पोकरस्क से लगभग 16 किलोमीटर दूर दक्षिन पुर्व में रूसी सेना ने यूकरेन की सेना के होश उड़ा दिये है पोकरस्क को रूसी सेना ने दूसरा बखमूत बना दिया है उत्तर से दक्षर तक पुतिन की जीत रूसी सेना की तरफ से जारी किये गए इस वीडियो की एक एक तस्वीर को देखिए कितने प्रचंड हमले रूसी सेना, यूक्रेन के कुसर्क, पोल डावा और पूरे डॉनस्क इलाके में कर रही है तो लंबी दूरी के रॉकेट और लड़ाकू हेलिकॉप्टर से हमले किये जा रहे हैं इस वीडियो में दावा किया गया है कि रूस ने उत्तर से दक्षन यूक्रेन तक सौ से जादा मोर्चों पर यूक्रेनी सेना के होश उड़ा दिये हैं दावा तो यहां तक किया गया है कि पिछले 48 घंटे में डॉनस्क, डॉनबॉस, लवीव, पोक्रस्क में हालात बखमूत जैसे हो गए हैं बखमूत को पूरवी यूक्रेन का किला कहा जाता था जिस पर रूस ने खब्जा कर लिया है रूस के तरफ से जारी ये वीडियो भी यूक्रेन के पोक्रस्क का है जहां रूस का तोब खाना, रॉकेट ब्रिगेट, पोक्रस्ट पर, पोक्रस्क बॉर्डर पर भयंकर हमले कर रही है रूसी सेना और तोब लगातार रैपिट फायर करने में लगे हैं अब आप ये भी जान लीजिए कि पिछले एक हफ़ते में यूक्रेनी सेना पर रूसी सेना कैसे भारी पटी जा रही है चौपिल्स घंटे पहले रूसी सेना ने पोक्रस्क से महज 16 किलोमेटर दूर यूक्रेनी नागरिकों की बस्ती कलिनोव पर कबजा कर लिया है रूसी रक्षा मंत्राले ने भी दावा किया है कि उसकी सेना ने पिछले हफ़ते में डॉनेस्क में 6 बस्तियों पर कबजा कर लिया और किंजल हाइपरसोनिक मिसाइलों जैसे लंबी दूरी के सटीक हत्यारों से यूक्रेन के 17 सेन्य ठिकानों को पूरी तरह से तबाह कर दिया इसके लावा मौस्कों की तरफ यूक्रेन की राजधानी कीव पर जबरदस्थ हमले हुए है दावों के मुताबिक आधी रात में रूस ने यूक्रेन पर 67 भीशन और खतरनाक ड्रोन से हमले किये यूक्रेनी सेना के मुताबिक पूरी रात रूस ने कीव पर ड्रोन हमले किये हाला कि यूक्रेन की वायुसिना का दावा है कि उसमें संसट रूसी ड्रोन में से 58 ड्रोन मार गिरा हैं लेकिन यूक्रेन के एर डिफेंस सिस्टम 11 इलाकों को नहीं पचा पाए जेलेस की खुद भी मान चुके हैं कि 109 मोर्चों पर रूस से भीशन जंग चल रही है इधर जेलेस्की लगातार अपने टोप कमांडरों के साथ मीटिंग करने में जुते हैं जेलेस्की नक्षे पर बार बार अपने कमांडरों से यही समझने की कोशिश में हैं कि हम रूस को कुसरक में कैसे हराएं और डोनеск इलाके को रूसी कपसे से कैसे बचाएं Обов'язково російська наволоч відповідь за цей удар Ми знову-знову кажемо усім у світі, хто має силу, щоб зупинити цей терор Системи ППО і ракети до них потрібні в Україні, а не десь там на складі Русські Сухої СЮ-34 бомбар шуконсі, यукраїній ठіканопер хамлі хоте-хове декхе гае Куч репортсмі є бі дава к'я геа, ке यукраїній ке куч дроно не Руссьі Хаваї Аддо пер хамла к'я Русське National Guard не к'а, ке Кусарк Парману Уржа Сенятр ме, суракша бадха ди гаи ха Кусарк Парману Уржа Сенятр се, сирф 35 км дур, бхишан жанг чал рахи ха Аб декхна хога, кя Руссь, ёукраїній ке, Прокраск, Польтава, Ордонеск па, кабжа к'я баад, рухта хе Яфир Нахин